Hello everyone, welcome to my channel once again. आज Geometric Progression के बारे में कुछ स्टडी करेंगे कि Geometric Progression होता कैसे, उसको हम निकालते कैसे। तो ये Class 9 का CBSE NCERT के बुक से लिया गया है Geometric Progression वाला चैप्टर। तो पहले देख लेते हैं Geometric Progression होता क्या है। और अगर कोई मेरा चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को एक लाइक ठोक देना, ताकि मेरे को भी थोड़ा मतलब उत्साह मिले कि अच्छे से कर पाए वीडियो, ताकि मुझे भी मज़ा मिलेगा अगर आप लोग लाइक कर दोगे तो। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके शुरू करते हैं आज का वीडियो Geometric Progression। कि पहले हमने पढ़ा था अरिथमेटिक Progression। मेरा पिछले वीडियो में मैं समझा था कि अरिथमेटिक Progression होता क्या है, अरिथमेटिक मीन होता क्या है। तो इस वीडियो में हम देखते हैं कि Geometric Progression होता क्या है। तो डेफिनेशन पे जाते हैं। A series of number in which each term is multiplied or divided by a fixed number to produce the next number. मतलब क्या, Geometric Progression एक ऐसा सीरीज है जिसमें हर एक नंबर को कोई भी एक फिक्स्ड नंबर से मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड करने के बाद जो सीरीज प्रोड्यूस होता है उसको हम Geometric Progression कहते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं कि द 2, 4, 8, 16, 32, ये एक Geometric Progression है। क्यों Geometric Progression है? क्योंकि 2 के साथ जब 2 मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 आएगा, ठीक है। 4 के साथ जब 2 मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 आएगा, 8 के साथ जब 2 मल्टीप्लाई करेंगे तो 16 आएगा। ऐसे कर करके इन्फिनिटी तक जाएगा। तो इसमें क्या हो रहा है कि हर एक टर्म के साथ, प्रीवियस टर्म के साथ 2 का मल्टीप्लाई हो रहा है। सेम केस इसमें भी one by nine minus one by twenty seven, one by eighty one minus one by two forty. इसमें क्या हो रहा है कि माइनस वन बाई थ्री से हर एक टर्म पे मल्टीप्लाई हो रहा है, तब जाके एक सीरीज प्रोड्यूस जो होता है उसको हम ज्योमेट्रिक सीरीज कहते हैं, ठीक है। तो इसमें हम जैसे एपी में हम फर्स्ट टर्म को ए वन से डिनोट करते हैं, इसमें सेम Geometric Progression में भी फर्स्ट टर्म को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, सेकंड टर्म को ए आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ए आर से क्यों रिप्रेजेंट करते हैं? क्योंकि जो मतलब टर्म इंक्रीज होता है वो किसी भी टर्म के साथ मल्टीप्लाई होने के बाद ही इंक्रीज होता है, प्लस नहीं होता। दैट्स वाई ए आर होता है। जो आर होता है common ratio. तो पढ़ते हैं आर common ratio होता क्या है। The first number is represented by A. कहता क्या है कि ज्योमेट्रिक सीरीज में जो फर्स्ट नंबर है उसको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। फर्स्ट नंबर को ए से रिप्रेजेंट करते हैं, सेकंड नंबर को ए इंटू आर से रिप्रेजेंट करते हैं, थर्ड नंबर को ए इंटू आर स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं, डॉट डॉट डॉट, ठीक है। The fix term which is multiplic which on multiplication or division occur is called the common ratio and is denoted by R. इसमें कहता है कि जो एक फिक्स टर्म हम लेते हैं जिससे हम मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं कोई भी प्रीवियस टर्म को नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए, वो जो फिक्स्ड नंबर है उसको हम common ratio कहते हैं। इधर common ratio दिया हुआ है, common ratio कहते हैं, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जनरली, जनरली हम Geometric Progression को एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ए, ए आर, A A R A R square A R cube dot dot dot. इस तरीके से हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं हम Geometric Progression को। अब देखते हैं कि sum of the n term, मतलब जो हम एपी में भी तो देखा था कि sum of the n term का series का सम क्या होता है, जैसे कि n by two a plus L होता है, तो Geometric Progression में कुछ अलग होता है। तो देखते हैं sum of the n term in geometric progression. Let S n denote the sum of the n term, then S n equal to a plus a r plus a r square plus dot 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 a r to the power n minus one. पकड़ लेते हैं कि एस एन जो है वो sum of the n term तक है geometric series का, तब sum of the n term को हम कैसे डिनोट करेंगे इस तरह, मतलब हर एक टर्म उसी series का हर एक टर्म को जब प्लस करेंगे तभी हमें एस एन मिलेगा, ठीक है। तो अभी अगर आर common ratio जो है अगर वन होता है, अगर common ratio वन होता है तब मैं इसको हम इक्वेशन वन दे देते हैं, ठीक है, इसको इक्वेशन वन दे देते हैं। तो अगर common ratio हमारा वन होगा तब इक्वेशन वन में आर का वैल्यू अगर वन रखेंगे तो ऐसा आएगा, ठीक है, a plus a plus a plus dot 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 n terms तक ए आएगा। तो इसका सिंपली आंसर निकल जाएगा एन ए, इसका आंसर है एन ए। मतलब ए को अगर हम एन टाइम प्लस करेंगे तो आंसर आएगा इसका एन ए, मतलब सम ऑफ the series होगा एन ए जब common ratio equal to one होगा, ठीक है। अभी केस आता है दूसरा केस जिसमें common ratio वन नहीं है। अगर common ratio वन नहीं होगा, वन से ज़्यादा हुआ या फिर वन से कम हुआ, तब एस एन को हम ऐसे डिनोट करते हैं, S n equal to a into one minus r to the power n divided by one minus r, अगर common ratio वन से छोटा है, ठीक है। नहीं तो इस टाइप से हम डिनोट करते हैं a into r to the power n minus one divided by r minus one अगर common ratio वन से बड़ा है। Common ratio छोटा होगा वन से तब हम ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे one minus r to the power n by one minus r, और अगर common ratio वन से बड़ा होगा तो हम ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे a into r to the power n minus one r.